नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस एग्जाम के लिए Part -B से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट 35 क्वेश्चनों के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन बना हुआ है इसे भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में किस मंत्रालय ने देखो अपना देश वेबिनार लॉन्च किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करंट जीके से संबंधित। देखो अपना देश वेबिनार लॉन्च किया मित्रों पर्यटन मंत्रालय ने, इसका ए ऑप्शन राइट है। 14 अप्रैल 2020 को पर्यटन मंत्रालय ने महत्वपूर्ण स्थलों की गहराई से जानकारी और विभिन्न भारतीय स्थलों के इतिहास और विविध संस्कृति को उजागर करने के लिए देखो अपना देश वेबिनार, वेबिनार श्रृंखला शुरू की है। और आपको मैं बता देता हूं दोस्तों, इस श्रृंखला का जो पहला वेबिनार है वो दिल्ली शहर के बारे में था और इसे city of cities Delhi personal diary शीर्षक दिया गया। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में कोवसेक किस संगठन ने विकसित किया है? कोवसेक किस संगठन ने विकसित किया है? ऑप्शन आपके सामने, इन्हें ध्यानपूर्वक देखिए फिर इसका जवाब दीजिए। तो मित्रों ये विकसित किया है डीआरडीओ ने, इसका सी ऑप्शन राइट है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास परिषद है, इसके द्वारा ये विकसित किया गया है कोवसेक। ये है क्या मित्रों? कोवसेक संदिग्ध संक्रमित रोगियों से कोविड नाइन्टीन नमूने लेने के लिए स्वास्थ्य कर्मियों के उपयोग हेतु एक कियोस्क है। तो ये आपको याद रखना है। जो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन है इसके द्वारा ये विकसित किया गया, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कौन सा देश एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी करेगा? बताइए दोस्तों, कौन सा देश एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा अपना देश भारत, इसका ए ऑप्शन राइट है। ये कब होगा मित्रों? एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 का आयोजन होगा नवंबर दिसंबर 2020 में। और आपको ध्यान रखना है महिला एवं पुरुष ये दोनों तरह की मेजबानी भारत को इस बार सौंपी गई है। इस प्रतियोगिता का आयोजन आमतौर पर 2 साल में एक बार होता है, लेकिन अतीत में यह लगातार वर्षों में भी आयोजित हो चुकी है। ये आपको ध्यान रखना है, इस बार भारत में आयोजित होगी। चलिए अगला क्वेश्चन है कि 50 मिलियन डाउनलोड तक पहुंचने वाला दुनिया का सबसे तेज एप्लीकेशन कौन सा है?
बताइए दोस्तों, 50 मिलियन यानी कि 5 करोड़ डाउनलोड तक पहुंचने वाला दुनिया का जो सबसे तेज एप्लीकेशन है वो है मित्रों आरोग्य सेतु। इसका सी ऑप्शन राइट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम्स में यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको ध्यान रखना है आरोग्य सेतु महज तेरह दिनों में 50 मिलियन डाउनलोड तक पहुंचने वाला दुनिया का सबसे तेज एप्लीकेशन बना है। इसने रिकॉर्ड किसका तोड़ा है? इसने रिकॉर्ड तोड़ा है पोकेमोन गो का, जिसने 19 दिनों में यह रिकॉर्ड बनाया था 50 मिलियन ऐप डाउनलोड करने का। तो ये आपको ध्यान रखना है, जो आरोग्य सेतु एप्लीकेशन है ये ब्लूटूथ तकनीक और जीपीएस के जरिए आपकी मौजूदा लोकेशन का इस्तेमाल करने के बाद ही ट्रैक कर सकता है कि कहीं आप किसी कोरोना संक्रमित मरीज या कोरोना संक्रमण के शक वाले मरीज के पास तो नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे इंस्टॉल जरूर करें आरोग्य सेतु एप्लीकेशन को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ये कहा था कि इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल जरूर करें। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा है। बताइए दोस्तों, भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा कौन सी है? तो ये आपको ध्यान रखना है, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा, इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पश्चिमी घाट पर पाई जाने वाली वनस्पति का प्रकार है। पश्चिमी घाट यहां पर पाए जाने वाली वनस्पति का प्रकार है मित्रों सदाहरित, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। चलिए सातवां क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट की व्यवस्था भारतीय संविधान में किस देश से ली गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी एग्जाम में अक्सर ये पूछा जाता है। सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान में मित्रों संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है, इसका सी ऑप्शन राइट है, यूएसए, ये आपको ध्यान रखना है। और भारत की न्यायिक प्रणाली एकल और एकीकृत है, जिसके सर्वोच्च शिखर पर उच्चतम न्यायालय है। उच्चतम या सर्वोच्च न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट एक ही बात है मित्रों, आपको ये ध्यान रखना है। और प्रेजेंट टाइम में उच्चतम न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश है वो कौन है? एस ए बोबडे है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में शामिल एकमात्र महिला मंत्री कौन थी? एकमात्र महिला मंत्री थी मित्रों राजकुमारी अमृत कौर, इसका बी ऑप्शन राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है। इनके पास जो कैबिनेट मंत्रालय था वो था स्वास्थ्य मंत्रालय, स्वास्थ्य विभाग मंत्रालय वो इनके पास था। ये लगभग दस वर्षों तक स्वास्थ्य मंत्रालय पद इनके पास रहा था। तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि पीएच मूल्यांकन दर्शाता है। बताइए दोस्तों, पीएच मूल्यांकन दर्शाता है, क्या दर्शाता है ये आपको बताना है।
तो मित्रों ये दर्शाता है किसी घोल के अम्लीय या क्षारीय होने का मूल्यांक, इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार का पीएच मान कितना होता है? लार का पीएच मान कितना होता है? ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। लार और रक्त का पीएच मान अक्सर पूछा जाता है। तो लार का पीएच मान होता है मित्रों 6.5, इसका ए ऑप्शन राइट है। पावर ऑफ हाइड्रोजन पीएच की फुल फॉर्म होती है पावर ऑफ हाइड्रोजन या पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, एक ही बात है मित्रों। तो जो लार का पीएच मान होता है वो 6.5 होता है। और साथ में आप याद रखें दूध का पीएच मान, दूध का पीएच मान मित्रों 6.4 होता है, 6.4। और सिरका का पीएच मान होता है मित्रों 2.4। और नींबू का पीएच मान भी पूछा जाता है तो आपको ध्यान रखना है 2.2 होता है। नींबू का 2.2, सिरका का 2.4 और 6.4 होता है दूध का, मिल्क का। और ये खून है मित्रों, रक्त, ब्लड, इसका पीएच मान होता है 7.4। ये एग्जाम में ज्यादातर पूछे जाते हैं, आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि कानपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? कानपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था नाना साहिब ने, इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय स्थित है मित्रों मनीला में, इसका बी ऑप्शन राइट है। ये फिलीपींस की राजधानी है मनीला, आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय यहाँ पर स्थित है, तो ये आपको ध्यान रखना है। एग्जाम में ये बहुत बार पूछा गया। इससे रिलेटिव कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बता देता हूँ। जो एशियाई विकास बैंक है इसकी स्थापना हुई थी 19 दिसंबर 1966 को, ये आपको ध्यान रखना। 19 दिसंबर 1966 को एशियाई विकास बैंक की स्थापना हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस संगठन ने विश्व की नर्सिंग रिपोर्ट 2020 को जारी किया है? हाल ही में किस संगठन ने विश्व की नर्सिंग रिपोर्ट 2020 को जारी किया है? तो आपको ध्यान रखना है विश्व स्वास्थ्य संगठन, इनके द्वारा यह रिपोर्ट जारी की गई है। इसका डी ऑप्शन राइट है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ, इनसे रिलेटिव कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ। डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948 को। ये ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा बहुत बार गया है। 7 अप्रैल 1948 को विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी और प्रेजेंट टाइम में इसके मुख्य कौन है? टेड्रोस एदानोम गेब्रेयेसस, ये आपको ध्यान रखना है। और मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में 17 अप्रैल को विश्व में कौन सा दिवस मनाया गया? 17 अप्रैल को विश्व में कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया था मित्रों विश्व हीमोफीलिया दिवस, विश्व हीमोफीलिया दिवस, इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय क्रिकेट टीम के किस खिलाड़ी को दुबई की क्रिकेट एकेडमी ने क्रिक किंगडम नियुक्त किया है? बताइए दोस्तों। तो आपको ध्यान रखना है रोहित शर्मा को नियुक्त किया है, इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है मित्रों? स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड के ग्लैंड नगर में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है, ग्लैंड नगर, ग्लैंड नगर। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1961 में हुई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि जल में पड़ी लकड़ी तिरछी दिखाई देती है किस कारण? जल में पड़ी लकड़ी तिरछी दिखाई देती है किसके कारण दिखाई देती है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रकाश के अपवर्तन से रिलेटिव क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। पानी में पड़ा सिक्का ऊपर उठा दिखाई देता है किस कारण? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। और तारों का टिमटिमाना ये भी प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही होता है, आपको ध्यान ये रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तट पश्चिमी तट का भाग नहीं है? पश्चिमी तट का भाग नहीं है तो आपको ध्यान रखना है कोरोमंडल तट है, ये पश्चिमी तट का भाग नहीं है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। बाकी बात करें मालाबार तट, काठियावाड़ तट, कोंकण तट, ये पश्चिमी तट के अंतर्गत आते हैं, लेकिन कोरोमंडल तट ये पश्चिमी तट का भाग है नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ईडन गार्डन स्टेडियम कहां पर स्थित है? ईडन गार्डन स्टेडियम कहां पर स्थित है? तो ये स्थित है मित्रों कोलकाता में, इसका बी ऑप्शन राइट है, कोलकाता में। और दोस्तों जो राजस्थान पुलिस का पिछला एग्जाम हुआ था उसमें क्वेश्चन पूछा गया था क्रिकेट स्टेडियम से रिलेटिव कि वानखेड़े स्टेडियम कहां पर स्थित है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है वानखेड़े स्टेडियम है ये मुंबई में स्थित है। और फिरोज शाह कोटला स्टेडियम ये पूर्व का नाम है, लेकिन प्रेजेंट टाइम में इसका नाम है अरुण जेटली स्टेडियम, ये दिल्ली में स्थित है, यह भी आपको ध्यान रखना है। और Rajiv Gandhi stadium, Rajiv Gandhi cricket stadium ये कहां पर स्थित है? हैदराबाद में। तो क्रिकेट स्टेडियम होते हैं, इनसे रिलेटिव क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, आपको याद है रखना है। और विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है? मोटेरा स्टेडियम। आपको बताना है ये जो मोटेरा स्टेडियम है ये कहां पर स्थित है, इसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजतरंगिणी की रचना किसने की थी? तो दोस्तों राजतरंगिणी की रचना की थी कल्हण ने, इसका डी ऑप्शन राइट है। आपको कुछ और इंपॉर्टेंट रचनाएं याद करवा देता हूं। जो गीत गोविंद है मित्रों, गीत गोविंद, इसकी रचना किसने की थी? जयदेव ने, ये आपको ध्यान रखना है। और कालिदास, इनके द्वारा बहुत सी रचनाएं की गई है, तो आपको याद रखना है। कुमार संभव है, कुमार संभव, अभिज्ञान शाकुंतलम, रघुवंशम, इनकी रचना किनके द्वारा की गई? कालिदास के द्वारा। और चाणक्य, कौटिल्य, विष्णुगुप्त, एक ही बात है दोस्तों, चाणक्य के द्वारा जो महत्वपूर्ण रचना की गई थी वो थी मित्रों अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र में किसके बारे में बताया गया है? तो आपको ध्यान रखना है राजनीति के बारे में। यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। अर्थशास्त्र जो रचना है इसके, इसमें बताया गया राजनीति के बारे में, तो ये ध्यान रखना है कि राजतरंगिणी की रचना कल्हण ने की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है मित्रों राष्ट्रपति, इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय मानक समय आधारित है। भारतीय मानक समय आधारित है, बताइए दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये आधारित है मित्रों बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर पर, इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए तेईसवां क्वेश्चन है कि सोडियम बाइकार्बोनेट का वाणिज्यिक नाम है। सोडियम बाइकार्बोनेट का वाणिज्यिक नाम क्या है मित्रों? ये आपको बताना है, ऑप्शन आपके सामने है, ध्यानपूर्वक देखिए फिर इसका जवाब दीजिए। तो इसका वाणिज्यिक नाम है बेकिंग सोडा, इसका बी ऑप्शन राइट है। आपको मैं फॉर्मूला बता देता हूं मित्रों, सोडियम बाइकार्बोनेट का जो फॉर्मूला है वो है N A H C O three, ये आपको ध्यान रखना है। ये जो सोडियम बाइकार्बोनेट है इसके अन्य नाम है खाने का सोडा या मीठा सोडा। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये जो सोडियम बाइकार्बोनेट है इसका यूपेक नेम याद रखना, यूपेक नेम है मित्रों सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मलेरिया रोग का कौन सा वाहक है? मलेरिया रोग का कौन सा वाहक है? तो दोस्तों मलेरिया रोग का जो वाहक है वो है मादा एनाफिलिज। मादा एनाफिलिज मच्छर है, इसके काटने से मलेरिया रोग होता है। आपको मैं बता देता हूं दोस्तों, ये जो मादा एनाफिलिज मच्छर है ये पहले संक्रमित व्यक्ति को काटती है और फिर इसके पश्चात ये किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटती है तो उससे भी मलेरिया हो जाता है। मलेरिया रोग, इसका रोग कारक होता है मित्रों प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम, ये आपको ध्यान रखना है। आपको लिख देता हूं यहाँ पर, प्लाज्मोडियम मलेरिया रोग का रोग कारक है होता है और इसका वाहक है मादा एनाफिलिज मच्छर। प्रभावित अंग होता है मित्रों तिल्ली एवं आरबीसी, तिल्ली एवं आरबीसी। ये जो आरबीसी यानी कि रेड ब्लड कॉप्सूल है, इनमें इसका वायरस मिल जाता है, ये आपको ध्यान रखना है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने दांडी यात्रा शुरू की थी, बताइए कहां से शुरू की थी गांधी जी ने दांडी यात्रा? तो मित्रों ये की थी साबरमती आश्रम से, इसका सी ऑप्शन राइट है। 12 मार्च 1930, ये डेट याद रखना, 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने अपने उन्यासी समर्थक, कितने? उन्यासी समर्थक के साथ साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा शुरू की। और ये कब कंप्लीट हुई? 6 अप्रैल 1930 को। 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को दांडी पहुंचकर गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर चार पांच फैक्ट अच्छी तरह से आपको याद हो जाते हैं कि 12 मार्च 1930 को ये शुरू हुई थी। उस समय इनके कितने साथ समर्थक थे? उन्यासी, सेवेंटी नाइन। और ये कब कंप्लीट हुई? 6 अप्रैल 1930 को। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि पाकिस्तान के राजनीतिज्ञ इमरान खान किस खेल के अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी रहे हैं? इंटरनेशनल प्लेयर, क्रिकेट खेल के रहे हैं, इसका ए ऑप्शन राइट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो इमरान खान है मित्रों प्रेजेंट टाइम में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री है, ये आपको ध्यान रखना है। पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ इनकी पार्टी का नाम है। अगला क्वेश्चन है कि हमारे राष्ट्रीय ध्वज का केसरिया रंग प्रदर्शित करता है। <clears throat> ये जो केसरिया रंग है मित्रों ये क्या प्रदर्शित करता है ये आपको बताना है। तो ये प्रदर्शित करता है मित्रों वीरता और बलिदान को। किसको? वीरता और बलिदान को। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विजयनगर का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की? विजयनगर साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की थी? तो आपको याद रखना है मित्रों, कृष्ण देवराय प्रथम शासक था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की थी। इसका सी ऑप्शन राइट है। ये जो कृष्ण देवराय है मित्रों ये विजयनगर साम्राज्य का प्रसिद्ध शासक था, ये आपको याद रखना है। और जो बाबर है मित्रों अपनी आत्मकथा बाबरनामा में बताता है कि दक्षिण का सबसे शक्तिशाली शासक है कृष्ण देवराय था, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए उनतीसवां क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध उपन्यास द गाइड किसने लिखा था? अंग्रेजी भाषा का उपन्यास है मित्रों द गाइड, ये लिखा था आर के नारायण ने। इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण कोरिया का राष्ट्रपति कौन है? दक्षिण कोरिया का राष्ट्रपति कौन है मित्रों? Moon Jae in. Moon Jae in, इसका ए ऑप्शन राइट है। व्लादिमीर पुतिन मित्रों रूस के राष्ट्रपति है, ये आपको ध्यान रखना है। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति है। शी जिनपिंग चीन के राष्ट्रपति है, ये भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, आपको याद होने चाहिए। ये जो दक्षिण कोरिया यानी कि साउथ कोरिया, इसकी राजधानी क्या है? सियोल है। सियोल साउथ कोरिया की राजधानी है।
चलिए इकतीसवां क्वेश्चन है कि संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है, यह बताया गया है। तो मित्रों ये किस अनुच्छेद में बताया गया है? अनुच्छेद 300 क में। इसका सी ऑप्शन राइट है। इससे पहले दोस्तों ये मौलिक अधिकार हुआ करता था, लेकिन मौलिक अधिकार से चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 में हटा दिया और फिर इसको कानूनी अधिकार बना दिया। और कानूनी अधिकार के तहत इसे किस अनुच्छेद में रखा गया? अनुच्छेद 300 क में। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? तो मनुष्य का जो सामान्य रक्तचाप होता है मित्रों 120 ओब्लिक अस्सी एम एम एच जी, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, आपको मैं बता दूं रक्तचाप यानी कि बीपी, ब्लड प्रेशर कह सकते हैं इंग्लिश में। और ब्लड प्रेशर किससे जांच किया जाता है, चेक किया जाता है? स्पाइग्नोमेनोमीटर के द्वारा। और सबसे पहले जो ब्लड प्रेशर चेक किया गया था मित्रों घोड़े का, ये भी आपको ध्यान रखना है, घोड़े का किसके द्वारा? स्टीफन हेल्स के द्वारा। स्टीफन हेल्स के द्वारा ही ब्लड प्रेशर को चेक करने वाले यंत्र का जो आविष्कार किया गया था, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहते हैं? तो मानव शरीर का रक्त बैंक कहते हैं मित्रों प्लीहा को। इसका ए ऑप्शन राइट है। चलिए चौंतीसवां क्वेश्चन है, भारत में जूट उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो जूट के उत्पादन में मित्रों अग्रणी राज्य है पश्चिम बंगाल। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। और आज का अंतिम क्वेश्चन है कि किस शैक्षणिक संगठन ने स्कूली छात्रों के लिए फिट इंडिया के साथ भागीदारी की है? शैक्षणिक संगठन है मित्रों जिसने स्कूली छात्रों के लिए फिट इंडिया के साथ भागीदारी की है, तो आपको ध्यान रखना है उस संगठन का नाम है सीबीएसई, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, सीबीएसई हिंदी में इसकी फुल फॉर्म है, central board of secondary education English में इसकी फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना कब हुई थी ये बहुत बार पूछा गया कि सीबीएसई की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बासठ में, और इसका जो मुख्यालय कहाँ है वो है न्यू दिल्ली में। ये आपको ध्यान रखना है, सीबीएसई का मुख्यालय है न्यू दिल्ली में। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 35 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और इन 35 क्वेश्चनों में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं यह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और साथ ही मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे साथ जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है, तो दोस्तों ये मनाया जाता है 25 जनवरी को। इसका बी ऑप्शन राइट था और आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया। आपको पुनः कहता हूं कि क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो। जो चीज आप लिख देते हो वो जिंदगी भर के लिए आप नहीं भूलते हो, तो क्वेश्चन का जवाब जरूर लिखना चाहिए। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है आपके सामने, मनुष्य में कौन सा रक्त सर्वदाता रुधिर वर्ग कहलाता है? ऑप्शन आपके सामने ओ, ए, ए बी, बी। ये रक्त ग्रुप है मित्रों, इनका आपको बताना है कि सर्वदाता रुधिर वर्ग कौन सा है। तो ये था मित्रों Part -B से संबंधित राजस्थान पुलिस का वीडियो। आपको ये कैसा लगा ये जरूर बताएं और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।